अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ गार्लिक चिकन। तो फ्रेंड्स इसे जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहे। और मैं अभी स्टार्टिंग में बता दे रही हूँ, प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक नहीं करते हो तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें। तो चलिए शुरू करते हैं हम कैसे बनाते हैं गार्लिक चिकन। तो यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी बोनलेस चिकन लिया है, तो मीडियम साइज़ में कट करके ले लिया है। तो इसमें अभी हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक, हाफ़ टी स्पून हम ऐड करेंगे काली मिर्च का पाउडर और यहाँ पर हम हाफ़ स्पून ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट और एक स्पून भर के हम red chilli powder red chilli powder को ऐड कर देंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स करके हम मैरिनेट होने के लिए साइड पे रख देंगे 10 मिनट के लिए। तो यहाँ पर 10 मिनट हो चुका है, तो हम पहले इन्हें फ्राई करके ले लेते हैं। तो हमें इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, जस्ट हमें सौटे करके लेना है अलट पलट करते हुए, ताकि जो मसाले हमने लगाए इसके अंदर तो उसे चिकन से सेपरेट नहीं हो जाए, इसलिए हमें इसे हल्का सा फ्राई करके लेना है। इसे ज़्यादा पकाना ही नहीं है, मतलब 50% ही इन्हें पका के लेना है। इस तरह से मैं सारे पीसेस को डाल दिया है। अब इसे ढक्कन लगा देंगे एक से दो मिनट के लिए, फिर इसे इन्हें टर्न कर लेंगे। तो यहाँ तो इस तरह से मैं सारे एक एक करके मैं पीसेस को टर्न करते हुए जाऊँगी। अगेन मैं इसे दो मिनट के लिए ढक्कन लगाकर फिर से इन्हें हल्का सौटे करके ले लेंगे। इससे आपका चिकन बिल्कुल ही कड़क नहीं होगा, बिल्कुल क्रिस्पी नहीं होगा। तो हिसाब से हमें ये करना है, हमें फ्राई इसलिए अगेन बोल रही हूँ करना है ताकि हमारे चिकन के जो मसाले हैं पीसेस में चिपके रहे। तो यहाँ पर देखिए दो मिनट के लिए मैं ढक्कन लगा के रख दिया था। अब इसे हम निकाल के तेल से सेपरेट करके ले लेंगे, तभी हम इसका ग्रेवी बना के ले लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई लिया है, थोड़ा सा ऑयल डाल दिया इसके अंदर। यहाँ पर हम ज़्यादा क्वांटिटी गार्लिक का लेंगे क्योंकि हम बना रहे चिकन गार्लिक चिल्ली। तो यहाँ पर मैंने 150 ग्राम के इतना जी हाँ सॉरी गार्लिक को लिया है। इस तरह से मैंने बारीक से काट के लिया है। इन्हें हमें ब्राउन होने तक पकाना है। ब्राउन मतलब एकदम ब्राउन नहीं करना है, जैसे हल्के ब्राउन हो जाएगा तो हम इन्हें इसके अंदर कुछ सॉसेस ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच भर के केचप ऐड किया और एक चम्मच भर के यहाँ पे ऐड कर दूँगी डार्क सोया और स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने हाफ टी स्पून या काली मिर्च का पाउडर को ऐड कर दिया है। नमक यहाँ पर मैं बहुत कम यूज़ कर रही हूँ क्योंकि सॉसेस में ऑलरेडी नमक होती है। तो इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद जो हमारा चिकन है फ्राई किया हुआ वो हम इसमें ऐड कर देंगे। इसके बाद हम ऐड कर देंगे स्प्रिंग अनियन, यहाँ पर मैंने काट के लिया है। अब इसमें से मैं सारे डाल दूँगी और थोड़ा सा बचा के रख दूँगी ऊपर टॉपिंग के लिए। स्प्रिंग अनियन डालने के बाद हम इन्हें अच्छे से सौटे करके ले लेंगे। गैस को फास्ट करते हुए अच्छे से सौटे करके ले लेंगे।
ये विंटर में काफ़ी अच्छी लगती है एज ए स्टार्टर आप इसे खा सकते हैं या फिर आप कोई मेहमान आए तो उनके लिए सर्व कर सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार हो जाती है। तो इस तरह से मैंने अच्छे से सौटे करके ढक्कन लगा के रख दिया था तीन मिनट के लिए। अभी देख सकते हो मैं ऊपर से डाल दूँगी हरा धनिया। इसे भी अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे। इसे हमें ग्रेवी नहीं बनाना है, इसे हमें स्टार्टर की फॉर्म में बनाना है। इसे इस तरह से मैं धनिया भी डालकर अगेन मैं दो मिनट के लिए ढक्कन लगा के रख दूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो तो यहाँ पर जो है हमारा चिकन गार्लिक चिल्ली बनके एकदम तैयार हो चुका है। तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। आई होप आप लोगों को ये रेसिपी अच्छा लगा हो। तो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मैं आपको मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी रेसिपी के साथ इंशाल्लाह। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Take care, bye bye and thanks for watching my video. Bye bye.